हेलो एवरीवन, आज हम करने जा रहे हैं आपका first unit start, that is origin of quantum mechanics. तो बेसिकली हम Quatum Mechanics पढ़ेंगे। अभी तक आप फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में आप क्लासिकल Physics पढ़ते आए थे, तो अब हम जो है पढ़ेंगे इस साल that is quantum physics. तो उससे पहले हम थोड़ी सी ब्रीफ हिस्ट्री पढ़ते हैं कि ये आई कहाँ से थी, क्या ज़रूरत पड़ गई थी हमें Quatum Mechanics पे जाने की या quantum physics के बारे में बात करने की। तो इन नाइनटीन सेंचुरी के अंदर जो है डिफरेंट फिजिक्स थे, उन्होंने कहा कि हमारे जितने भी फंडामेंटल लॉज हैं नेचर के, वो सारे के सारे डिस्कवर हो चुके हैं Physics के। तो इसके बाद कुछ भी जो है हमारा Physics का काम ख़त्म हो चुका है, इसके बाद कुछ भी डिस्कवर नहीं होगा। तो उन्होंने डिफरेंट ब्रांचेस थी Physics की, उसको एक जर्नल थियोरेटिकल फ्रेमवर्क में रख दिया, उसको उन्होंने नाम दिया that is your classical physics. तो डिफरेंट ब्रांचेस को हमने इसके अंदर पढ़ते हैं, that is your classical physics के अंदर हम पढ़ते हैं। तो मेनली जो है क्लासिकल Physics के अंदर जो ब्रांचेस आती हैं that is your classical mechanics, electromagnetic theory and thermodynamics. तो आपने क्लासिकल मैकेनिक्स आपने पढ़ी, हम जितने भी मोशन किसी का भी अगर मटेरियल ऑब्जेक्ट के मोशन को अगर मुझे स्टडी करना है तो मैं किसकी मदद लूँगी, क्लासिकल मैकेनिक्स की मदद लूँगी। तो क्लासिकल मैकेनिक्स को आप बेसिकली आप न्यूटॉनिक मैकेनिक न्यूटोनियम मैकेनिक्स भी कह सकते हो, क्योंकि ये सबसे पहले जो है न्यूटन ने दी थी। तो अगर मुझे किसी बॉल के मोशन को स्टडी करना है तो भी मैं क्या लगाऊंगी, क्लासिकल मैकेनिक्स की मदद से मैं उसकी equation of motion find out कर सकती हूँ। उसके बाद तो उसके बाद था हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी। तो electromagnetic theory was first given by Maxwell, Maxwell ने दी थी और उन्होंने क्या किया था, स्टडी की थी किसकी, रेडिएशंस की। तो जितनी भी रेडिएशन है उनकी किसने स्टडी की थी, मैक्सवेल ने की थी। तो आपको पता है कि लाइट भी is also a radiation, तो एक्सरेज, गामा रेज, ये सब की स्टडी किसने की थी बच्चे, मैक्सवेल ने की थी। तो क्लासिकल मैकेनिक्स ने स्टडी की, कोई भी ऑब्जेक्ट के मोशन की स्टडी की। मैक्सवेल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी ने क्या किया, बताया कि स्टडी की किसकी, रेडिएशंस की स्टडी की। और थर्मोडायनेमिक्स बच्चे, it deals with the interaction of radiation with matter. तो अगर ये जो रेडिएशन जो है कैसे मैटर के साथ इंटरेक्ट करती हैं, तो इसकी स्टडी किसने की थी बच्चे, थर्मोडायनेमिक्स ने की थी। तो इसका मतलब जितने भी हम Physics के कोई भी अगर मुझे फिनोमेना को एक्सप्लेन करना है तो मैं इनका यूज़ करके जो है मैं उसे एक्सप्लेन कर सकती हूँ, क्योंकि हमें पता है हमारी यूनिवर्स है वो मैटर और रेडिएशन से मिलके बनी है। तो हर चीज़ की तो स्टडी हो पा रही थी हमारे पास क्लासिकल Physics में, तो हमें फिर quantum physics की ज़रूरत क्यों पड़ी? क्योंकि जब हम ट्वेंटी सेंचुरी में जब हमने मूव किया तो हमने देखा एक चीज़ हमारे पास कंसेप्ट ये आया कि जब हम न्यूटन्स के लॉज को लगाते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर स्पीड ऑफ लाइट से मूव कर रही है, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर स्पीड ऑफ लाइट से मूव कर रही है तो उस केस में न्यूटन्स के लॉज जो थे वो ख़त्म हो जाते थे, या फिर ये कह लो न्यूटन के लॉज जो थे वो फेल हो जाते थे।
वो एक्सप्लेन नहीं कर पाते थे कि क्या उनका मोशन रहेगा। तो उसके बाद ये हमारे पास ड्रॉबैक आई, तो क्लासिकल Physics इसे एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था। उसके बाद क्लासिकल Physics के पास कोई एक्सप्लेनेशन नहीं था। अगर मुझे किसी भी एटम का माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर, मुझे किसी भी एटम का स्ट्रक्चर जानना है या कैसे उनके साथ रेडिएशन इंटरेक्ट कर रही हैं तो इनके बारे में जानना है, तो वो क्लासिकल Physics एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी। तो क्लासिकल Physics जो है क्या नहीं एक्सप्लेन कर पा रही थी, किसी भी एटम का कैसे वो इंटरेक्ट करता है रेडिएशंस के साथ, ये सब कुछ एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी। जब हम किससे देख रहे थे, माइक्रोस्कोपिक लेवल, मतलब बहुत ही छोटे लेवल पे जब हम देख रहे थे तो ये चीज़ें वो है एक्सप्लेन नहीं कर पा रही थी। क्लासिकल Physics के जितने भी लॉज थे वो इसके ऊपर एप्लीकेबल नहीं थे। तो, तो इसका मतलब जो है क्लासिकल Physics में कुछ ना कुछ ड्रॉबैक्स रही। तो 1900 में मैक्स प्लैंक आए, उन्होंने सबसे पहले क्वांटम का कंसेप्ट दिया और उन्होंने ब्लैक बॉडी रेडिएशन का जो है spectral distribution of radiant energy emitted by heated black body इसे एक्सप्लेन किया। ये हम आगे पढ़ेंगे कि एक ये क्या था, ये स्पेक्ट्रल डिस्ट्रीब्यूशन कैसा था रेडिएंट एनर्जी का, ये हम आगे पढ़ेंगे आपके। तो उन्होंने सिंपल ब्लैक बॉडी की प्रॉब्लम को सॉल्व किया था 1900 में। और उसके बाद उन्होंने ये भी बताया था कि जो भी एनर्जी है, जो भी एटम एनर्जी एमिट करता है या फिर जो भी एनर्जी का एक्सचेंज होता है between the radiation and the surrounding that takes place in the form of quanta. Quanta की फॉर्म में जो है आपकी जो है एनर्जी एनर्जी एक्सचेंज होता है रेडिएशन का सराउंडिंग्स के साथ। तो उसी कंसेप्ट को लेते हुए 1905 ने आइंस्टाइन ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को एक्सप्लेन किया था। तो 1905 में आइंस्टाइन ने किसको एक्सप्लेन किया था, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट। आपको पता है लाइट जो है ना वो भी किसकी फॉर्म में होती है, light is a form of quanta, यानी कि लाइट जो है ना वो भी किसकी फॉर्म में आती है बच्चे, क्वांटा की फॉर्म में आती है। ऐसा नहीं होता कि लाइट जो है, लाइट रेज जो है कंटिन्यूस है, नहीं, वो in the form of packets आती हैं जिनकी एनर्जी क्या होती है बच्चे, E is equal to H nu. यही प्लैंक्स ने बोला था कि हर रेडिएशन जो है ना वो किसकी फॉर्म में होती है, in the form of quanta होती है, और हर क्वांटा की जो एनर्जी होती है that is E is equal to H nu. तो आपकी लाइट भी है वो बच्चे क्या कैसे फॉल करती है, in the form of quanta fall करती है, डिस्क्रीट होती है एनर्जी सबकी। और वो जब रेडिएशंस किसके ऊपर फॉल करती हैं, मैटर के ऊपर फॉल करती हैं, तो हमें जो है इलेक्ट्रॉन जो है नॉकआउट होते हैं, तो हमें क्या मिलता है बच्चे, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट मिलता है। तो इसकी एक्सप्लेनेशन जो है बच्चे आइंस्टाइन ने दी थी 1905 में। उसके बाद बच्चे हमारे पास आया था Compton effect. Is your Compton effect. Compton effect में बच्चे क्या होता है कि अगर कोई भी, हमने क्या किया था, एक्सरेज को फॉल करवाया था किसके ऊपर, एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर, तो मान लो एक्सरेज की वेवलेंथ लैम्डा थी, तो उसके बाद क्या हुई, जो स्कैटर्ड वेवलेंथ थी इस इलेक्ट्रॉन से जो है वेवलेंथ, इस इलेक्ट्रॉन से जो है हमारे पास जो वेव थी वो एक्सरेज थी वो स्कैटर्ड हो गई, और उनकी वेवलेंथ क्या थी, डिफरेंट थी जो तुम्हारी इंसिडेंट वेवलेंथ थी।
तो इलेक्ट्रॉन जो है वो रिकॉल किया, तो ये जो है हमारे पास जो शिफ्ट आया या जो चेंज आया है आपका वेवलेंथ के अंदर, उसको उन्होंने नाम दिया कॉम्पटन इफेक्ट। तो ये कॉम्पटन इफेक्ट डिस्कवर हुआ, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आया। तो इन सब की जो एक्सप्लेनेशन जो थी हमारे पास, क्लासिकल Physics इन सबको एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था कि ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या है, कॉम्पटन इफेक्ट क्या है, उसे एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था। उसके बाद बच्चे आपको पता है डी ब्रोगली आए। डी ब्रोगली ने ये बताया कि हमारी जो है मैटर है, it is made up of particle as well as waves. तो वेव मैटर जो है वो पार्टिकल और वेव दोनों से मिलके बना है। तो इसका एक्सप्लेनेशन भी जो है हमारे क्लासिकल Physics के पास नहीं था। तो डी ब्रोगली ने एक, जब हम आगे पढ़ेंगे बच्चे, इस इन्होंने एक कंसेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया that is uncertainty principle. तो वो जो है हम आगे फर्दर हम जब डी ब्रोगली करेंगे तब कंसेप्ट करेंगे तब हम बताएंगे कि अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या था। तो ये सब की एक्सप्लेनेशन जो थी हमारे पास क्लासिकल Physics में नहीं थी। तो इन सब की एक्सप्लेनेशन जो थी हमें कहाँ से मिली थी बच्चे, quantum physics से मिली थी। तो यहाँ पे आपके पास यही है इस, इस टॉपिक के अंदर। तो डी ब्रोगली ने दी थी अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, हम बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो उसके बाद जो है हमारे पास quantum physics आई। Quantum physics की पहली स्टेज कहाँ से शुरू हुई थी, जब मैक्स प्लैंक ने बोला था कि जो भी रेडिएशंस एमिट करता है एटम वो इन the form of क्या होती है, क्वांटा होती है, और उनकी एनर्जी क्या होती है बच्चे, एच न्यू। तो ये जो थ्योरी जो थी that is the mixture of classical and non classical. आप इसको ये नहीं कहोगे, बस आप सिंपल ये कहोगे कि ये जो थ्योरी थी that belongs to your class quantum mechanics. और सेकंड स्टेज में हम बच्चे पढ़ेंगे कि जब वेव मैकेनिक्स का डिस्कवरी हुई थी, तो वो वेव मैकेनिक्स किसने दी थी, स्कॉडिंजर ने दी थी 1926। तो हम ये भी हम पढ़ेंगे सेकंड स्टेज में। तो Quatum Mechanics बेसिकली दो स्टेजेस हैं। पहली स्टेज में हम मैक्स प्लैंक के बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद हम वेव मैकेनिक्स के बारे में पढ़ेंगे बाय यूजिंग, जो किसने दी, स्कॉडिंजर ने दी थी 1926 में। अब बच्चे जो नेक्स्ट चीज़ आपके पास आती है that is scale of quantum mechanics, quantum physics. अब आपको पता है क्लासिकल Physics है, क्लासिकल Physics का स्केल क्या होगा बच्चे, कोई भी चीज़ जिसको हम देख सकते हैं नेक्ड आई से, या फिर कोई भी चीज़ जिसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं जो कि क्या हो, मैक्रोस्कोपिक हो। अब मैं बात करूं जैसे कार है, कार चल रही है, आप उसे देख सकते हो, उसके मोशन को स्टडी कर सकते हो, तो आप कौन से कंसेप्ट लगाओगे बच्चे, आप कंसेप्ट लगाओगे क्लासिकल Physics के, हम उससे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो किसी भी चीज़ को जिसको आप ऑब्जर्व कर सकते हो, जिसको आप नेक्ड आई से देख सकते हो, या फिर आप माइक्रोस्कोप की मदद से भी जिसको देख सकते हो, तो वो किसके अंदर आएंगे बच्चे, आपके उसका स्केल जो होगा वो क्या होगा, आपका क्लासिकल Physics का जो स्केल होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, माइक्रोस्कोप तक हम लेवल तक हम देख सकते हैं। तो ten raise power minus four metre तक हम जो है ईजीली हम जो है चीज़ों को ऑब्जर्व कर सकते हैं, उनके ऊपर जो है हम क्लासिकल मैकेनिक्स के लॉज जो है हम लगा के उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। तो यानी कि जो भी इक्वेशन डिराइव होंगी वो किसके, जो सॉल्यूशन मिलेगा हमें किसका मिलेगा, मैक्रोस्कोपिक बॉडीज़ का। तो क्लासिकल Physics जो है वो किसके साथ डील करती है, कोई भी ऑब्जेक्ट जो मैक्रोस्कोपिक लेवल पे हो। उसके बाद बच्चे हमने बाद में हमें पता है कि किस किस की डिस्कवरी हुई थी, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट आया था, एक्सरेज आई, रेडियो, तो इनकी जो है एक्सप्लेनेशन जो है हमारा क्लासिकल Physics नहीं कर पाया था। तो उसके लिए जो है हमारे पास, क्योंकि कहाँ तक लेवल पर जब हम लोग टेन रेज पर माइनस में टेन एंगस्ट्रॉम की बात करते हैं बच्चे, टेन माइनस टेन मीटर की बात करते हैं, तो उस केस में जो क्लासिकल के Physics के जो लॉज थे वो वैलिड नहीं थे। तो उनके लिए हमारे पास कौन सी Physics आई थी बच्चे, हम के, उनका जो स्केल था वो किससे बिलोंग करता है बच्चे, आपका quantum physics से बिलोंग करता है। तो और आप ये भी कह सकते हो माइक्रोस्कोपिक स्ट्रक्चर की एक्सप्लेनेशन किसने दी थी बच्चे, quantum physics ने दी थी। तो यहाँ पे यही लिखा हुआ है कि इनका जो डिस्क्रिप्शन था एटॉमिक और सब एटॉमिक स्केल का जो फ्यू एंगस्ट्रॉम में होता है, ये जो है क्लासिकल लॉज इसके ऊपर वैलिड नहीं थे। तो उसके लिए जो है हमारे पास कौन सी लॉ आई थी, that is your quantum physics. और हम ये भी कह सकते हैं अगर हम बिल्कुल छोटे लेवल की बात करें, बिल्कुल मैक्रोस्कोपिक लेवल की बात करें, तो उस केस में बच्चे एनर्जी और मोमेंटम का सेम मीनिंग नहीं होता। क्योंकि आप जब आगे पढ़ोगे, जैसे आपने हाइड्रोजन एटम बोहर के लिए अगर आपने करी होगी प्रॉब्लम आगे कभी सॉल्व, जो हम करेंगे नेक्स्ट सेमेस्टर में, तो उसमें आप देखोगे हर एटम की जो है डिस्क्रीट एनर्जीज होती हैं। तो हर एटम की क्या होती हैं, डिस्क्रीट एनर्जीज होती हैं। तो जो है इसका मतलब जो है हर एटम की क्या होती है, डिस्क्रीट एनर्जी होती हैं। तो ये जो है आपका जो है क्लासिकल Physics जो ये कहती है कि हर, हर एक चीज़ की क्या होती है, सेम एनर्जी होती है, कंटिन्यूस एनर्जी होती है, तो वो एक्सप्लेन नहीं करती हैं। तो कौन एक्सप्लेन करता है, quantum physics ही आएगी इसके लिए। तो quantum physics के केस में क्या होता है कि हर एटम की क्या होती है बच्चे, डिस्क्रीट एनर्जीज होती हैं, डिस्क्रीट मोमेंटम होता है। तो स्केल क्या रहा quantum physics का कि क्लासिकल Physics को हम टेन माइक्रोन, वन माइक्रोन तक हम देख सकते हैं, पर जैसे ही हम एंगस्ट्रॉम की बात करते हैं या फर्मी की बात करते हैं, एंगस्ट्रॉम से लेके फर्मी तक, तो उसके लिए हम कौन से लॉज अपलाएंगे, वो हम quantum physics के लॉज मतलब वैलिड होंगे उसके लिए। नेक्स्ट है बच्चे, that is your boundary separating, boundary separating classical and quantum physics. देखो बच्चे, quantum physics की मैंने बात करी तो quantum physics में मैंने आपको बताया कि हम जो है classical physics deals with the macroscopic bodies. अगर मैं क्लासिकल Physics की बात करूँ तो वो मैक्रोस्कोपिक बॉडीज़ के लिए एप्लीकेबल है, और अगर मैं क्लासिक, अ, अ, सॉरी, क्लासिकल की बात करूँ तो वो मैक्रोस्कोपिक के लिए एप्लीकेबल है। अगर मैं क्वांटम थ्योरी की बात करूँ तो वो माइक्रोस्कोपिक के लिए एप्लीकेबल है।
तो ये तो हो गया सिंपल बात कि हाँ अभी ये क्लास, अगर हम मैक्रोस्कोपिक बॉडी की स्टडी करेंगे तो क्लासिकल मैकेनिक्स लगाएंगे या क्लासिकल Physics से हम स्टडी करेंगे। माइक्रोस्कोपिक बॉडीज़ की अगर मुझे स्टडी करनी है यानी कि एटम्स की रेडिएशंस को स्टडी करना है तो quantum physics लगाएंगे। पर और भी कुछ तरीका है जिससे हम इन दोनों की, इनको हम सेपरेट आउट कर सकें। तो जैसे कि आपको पता है, अगर मुझे मान के चलो कि अगर मुझे बताना है कि कोई भी मोशन है, कोई भी मोशन, कोई भी ऑब्जेक्ट का मोशन रिलेटिविस्टिक है या फिर क्या है, नॉन रिलेटिविस्टिक है, तो आप कैसे बताते हो कि ये मोशन जो है रिलेटिविस्टिक है, ये नॉन रिलेटिविस्टिक है? कैसे बताते हो आप? वेलोसिटी से बताते हो उसे कि अगर वेलोसिटी जो होगी ऑब्जेक्ट की अगर कंपेरेबल होगी या फिर स्पीड ऑफ लाइट से वो मूव करेगा तो वो कैसा मोशन होगा, रिलेटिविस्टिक मोशन होगा। अगर वेलोसिटी कम होगी स्पीड ऑफ लाइट से तो वो कैसा मोशन होगा बच्चे, नॉन रिलेटिविस्टिक मोशन होगा। तो हम जैसे वेलोसिटी से हम इन दोनों को डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि मोशन कैसा होगा, वैसे ही बच्चे मैक्स, हमारे पास जो एच है वो मैक्स प्लैंक ने दिया था, इसको हम कहते हैं प्लैंक्स कांस्टेंट। इससे सेटअप किया गया क्लासिकल Physics के लिए। क्लासिकल और quantum physics को हम कैसे सेपरेट कर सकते हैं, प्लैंक्स कांस्टेंट एच की मदद से हम सेपरेट कर सकते हैं। एच की जो डायमेंशन होती है बच्चे वो six point six into ten raised to power minus thirty four joule होती है। अगर किसी भी क्वांटिटी का हम बात कर रहे हैं, कोई भी सिस्टम है उसकी अगर फिर कोई भी फिजिकल क्वांटिटी अगर उसकी वैल्यू एच के ऑर्डर की है, अगर कोई भी फिजिकल क्वांटिटी जिसका हम बात कर रहे हैं, कोई भी एक्शन हो रहा है उसकी वैल्यू अगर एच के इक्वल है, तो उस केस में बच्चे हम कौन से लॉज लगाएंगे, quantum physics के लॉज लगाएंगे। सिमिलरली अगर कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका साइज़ कह लो या फिर कोई भी एक्शन उसका साइज़ जो है बड़ा है एच से, तो उसके ऊपर हम कौन से लॉज लगाएंगे बच्चे, क्लासिकल Physics के लॉज लगाएंगे। तो यही कह रखा है इसके अंदर भी। आगे वही हाइड्रोजन एटम की प्रॉब्लम के बारे में बता रखा है कि अगर हाइड्रोजन एटम की बात करें अगर हम, कि आपको पता है बोहर मॉडल में एल जो है that is N H cut के इक्वल होता है। एंगुलर मोमेंटम किसके इक्वल होता है, इलेक्ट्रॉन का एन एच कट के इक्वल होता है। तो मिनिमम साइज जो है अगर हम ऑब्जेक्ट का मिनिमम साइज करें, अगर एन की वैल्यू वन ले तो मिनिमम साइज क्या होगा, एच कट का होगा। तो क्लासिकल लिमिट्स में एल की जो वैल्यू होगी, एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू होगी, अगर वो ग्रेटर देन एच कट है तो इसका मतलब क्या होगा, एन की बहुत ज़्यादा वैल्यू होगी। यानी कि ये कह रखा है बच्चे कि एल जो है वो एन एच कट के इक्वल होता है। अगर एन की वैल्यू वन है तो इसके ऊपर कौन से लॉज लग जाएंगे, मिनिमम साइज क्या आ गया इसका, एच कट आ गया, इसके ऊपर कौन से लॉज लगेंगे बच्चे, क्वांटम के। लेकिन अगर एल की वैल्यू बहुत बहुत ज़्यादा बड़ी है किससे, एच कट से, इसका मतलब क्या होगा बच्चे, एन की वैल्यू क्या होगी, बहुत लार्ज होगी, तो उसके ऊपर कौन से लॉज लगेंगे बच्चे, आपके क्लासिकल Physics के लॉज लगेंगे। इसके ऊपर एक चीज़ और है यहाँ पे लिखी हुई है बच्चे, कि बोहर ऑर्बिट की अगर हम बात करें, बोहर ऑर्बिट अगर आप प्रॉब्लम सॉल्व करके आए होगे प्लस वन में, तो Bohr orbit of hydrogen atom आपने सॉल्व किया होगा, तो उस केस में बच्चे आपको मिलता है एनर्जी जो होती है ना उसका फॉर्मूला होता है minus thirteen point six by में एन स्क्वायर। और आप ये कह सकते हैं एनर्जी जो है हाइड्रोजन एटम की इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है एन स्क्वायर के। तो जैसे जैसे बच्चे एन जो है हमारा बढ़ेगा, जैसे जैसे हमारा एन बढ़ेगा एनर्जी क्या होएगी बच्चे, जीरो को अप्रोच करेगी। एनर्जी क्या होएगी बच्चे, जीरो को अप्रोच करेगी। पहले क्या थी एनर्जी, एन की वैल्यू वन पुट करते थे आपको कुछ एनर्जी मिलती थी, टू पुट करते थे आपको कुछ एनर्जी, मतलब हर वैल्यूज जो है एटम की जो एनर्जी थी हर बार क्या आ रही थी बच्चे, डिस्क्रीट आ रही थी। E one, E two, E three, E four, हर एक की वैल्यू क्या आ रही थी, डिस्क्रीट। जैसे ही एन बहुत ज़्यादा हो गया तो उस केस में आपने देखा एनर्जी क्या होगी बच्चे, जीरो, यानी कि कंटिन्यूस होगी, सबकी एनर्जी क्या होगी, सेम होगी। तो ये जो कंटिन्यूस एनर्जी होगी इसका मतलब ये क्या कहती, क्लासिकल फिजिक्स भी क्या कहती थी, एनर्जी किसी भी एटम की क्या होती है बच्चे, कंटिन्यूस होती है। तो जब एन की वैल्यू बहुत लार्ज हो जाएगी तो quantum physics किस में कन्वर्ट हो जाएगी, आपकी क्लासिकल फिजिक्स को अप्रोच करेगी, यहाँ कह दो पहुंच, उस अप्रोच करेगी। Quantum physics किसको अप्रोच करेगी बच्चे, क्लासिकल फिजिक्स को अप्रोच करेगी। यहाँ आप ये भी कह सकते हैं quantum physics किस में कन्वर्ट हो जाएगी बच्चे, आपकी क्लासिकल फिजिक्स में कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ तक तो यही था, जैसे एन इन्फिनिटी को अप्रोच किया तो हमने बता दिया कि क्वांटम किसको अप्रोच करेगी, आपकी क्लासिकल थ्योरी को अप्रोच करेगी। तो हमें अगर मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज़ हमें अंडरस्टूड करनी है तो इस केस में जो है जब हमने एन बहुत लार्ज हुआ तो मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज़ को भी हम एक्सप्लेन कर सकते हैं बाय यूजिंग Quatum Mechanics, ठीक है। तो ये नहीं आप कहोगे कि मैक्रोस्कोपिक प्रॉपर्टीज़ को हम Quatum Mechanics में नहीं, हम मतलब उसे एक्सप्लेन नहीं कर सकते, हम कर सकते हैं, क्योंकि कुछ ऐसे फिनोमिनाज रहे हैं जैसे सुपर कंडक्टिविटी, तो ऐसे कुछ फिनोमिनाज रहे हैं जो कि मैक्रोस्कोपिक बिहेवियर तो शो करते थे पर उसे क्लासिकल मैकेनिक्स जो एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। तो वो किसने एक्सप्लेन कर दिया था बच्चे, आपके Quatum Mechanics ने एक्सप्लेन कर दिया था।